नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, अगर आपने भी H P L T TET का एग्ज़ाम दिया था तो ये वाला वीडियो बिल्कुल आपके लिए ही है, क्योंकि इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं जो अभी 25 तारीख को एग्ज़ाम हुआ था H P L T TET का। इसमें हम थोड़ा सा लेट हो गए हैं, हालांकि 25 तारीख शाम तक ये वीडियो आप तक पहुंच जानी चाहिए थी, पर किसी कारणवश मैं आप लोगों के बीच में इसको नहीं पहुंचा पाया, इसलिए मैं आप सब लोगों से माफ़ी चाहूँगा। लेकिन फिर भी आज आप सबके बीच में इसके जो जितने भी प्रश्न थे उनको हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे एंड I hope कि आपको ये प्रयास जो है वो ज़रूर पसंद आएगा। अगर इसमें किसी भी प्रश्न में आपको किसी भी प्रकार का डाउट हो तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताइएगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इससे थोड़ी बहुत हेल्प मिल जाए। और ये कोई भी ऑफिशियल आंसर की नहीं है, इसमें हमारा जो अपना निजी प्रयास है तो इसमें अशुद्धियाँ हो सकती हैं। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है, मानहु लील माटते काढ़े ले जमुना जू पुखारे पखारे, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो देखिए इसका जो अलंकार है वो था उत्प्रेक्षा अलंकार, विकल्प नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगर हम बात करें यहीं पर देखिए दूसरा क्वेश्चन है इसमें प्रश्न संख्या पाँच, इनमें से गोदान का नायक कौन सा है? तो यहाँ पर है होरी, विकल्प नंबर बी इसका सही होगा। चलिए अगला देखते हैं, दूसरा और छठा प्रश्न देखते हैं। इसमें देखिए इसमें जो राइट आंसर है, देखिए पूर्वी हिंदी की बोली कौन सी है? तो ये अवधी। अब देखिए पिछली क्लास में जो लास्ट हमने इससे पहले एल टी टेट के लिए मैंने सौ प्रश्नों का एक वीडियो डाला था, उसमें ही हमने बहुत सारे प्रश्न ऐसे थे जो उस वीडियो को अगर आपने सही तरीके से देखा होता तो बहुत सारे प्रश्न उसी से ही इस पेपर में पूछे गए थे। तो उनमें से एक प्रश्न ये भी था कि पूर्वी हिंदी की बोली अवधी, और अक्सर ये एग्जाम में पूछी जाती है। रहस्यवाद का संबंध किससे है? तो रहस्यवाद का संबंध जो यहाँ पर निर्गुण ब्रह्म से होता है। ठीक है, तो विकल्प नंबर ए इसका सही आंसर होना चाहिए था। अंधेरे में कविता किस कवि की है? प्रश्न संख्या यहाँ पर है आपका जो तीन है, देखिए ये है आपका मुक्तिबोध की। इसके अलावा सूरदास के गुरु का नाम क्या था? ये था वल्लभाचार्य। तो तीन और सातवें नंबर का जो क्वेश्चन है इसमें क्या होगा? विकल्प नंबर सी सी ही इन दोनों का हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर है अज्ञेय के अनुसार असाध्य वीणा किस वृक्ष से बनाई गई थी? तो यहाँ पर जो असाध्य वीणा जो बनाई गई थी, देखना ये किरीट नामक वृक्ष से बनाई गई थी। आठवां प्रश्न है, जूही की कली कविता के रचयिता कौन है? तो ये है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। बड़ी ही महत्वपूर्ण कविता है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की ये, इसको याद रखना जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठोडा नामक लोकनाट्य रूप हिमाचल प्रदेश के किस क्षेत्र में प्रचलित है? तो ये है जिला शिमला।
जबकि हम बात करें अगर चौदहवें प्रश्न की, देखिए अशोक के फूल निबंध के लेखक कौन है? यह है हजारी प्रसाद द्विवेदी। और ये वाला प्रश्न हमने पिछले कल भी डिस्कस किया था और साथ ही साथ जो अंधेरे में कविता है वो भी हमने पिछले कल डिस्कस की थी। पुराणों की संख्या कितनी है? तो ये हम सब लोग जानते हैं, पुराण जो हैं हमारे वो कितने हैं? अट्ठारह पुराण हैं। तो विकल्प नंबर ए इसका सही आंसर होगा। प्रश्न संख्या पंद्रह है, देखिए उसने कहा था कहानी के लेखक कौन है? ये भी हमने पिछले क्लास में डिस्कस की थी, चंद्रधर शर्मा गुलेरी। यहाँ से जरूर प्रश्न आता है। अष्टाप के कवि हमने डिस्कस कल किए हुए थे। तो यहाँ पर देखिए अष्टाप के जो कवि होने चाहिए थे इसमें कौन सा नहीं है, तो आपको सिंपली इसमें याद रख लेना। देखिए जो आपका नाभादास है वो इसमें नहीं होगा। नाभादास जो है ये राम भक्ति के कवि थे, ठीक है। जबकि संकलन त्रयी किस विधा का तत्व है? तो संकलन त्रयी वैसे आपके नाटक के अंतर्गत आता है, लेकिन यहाँ पर नाटक नहीं था तो यहाँ पर एकांकी हम इसमें करेंगे। संकलन त्रयी में कौन सी तीन चीज़ें थी? स्थान, काल और कार्य, ये चीज़ें आती हैं इसमें, इसको आप याद रखना भविष्य के लिए। ध्वनि संप्रदाय के प्रतिष्ठापक कौन हैं? तो ध्वनि संप्रदाय के जो प्रतिष्ठापक रहे हैं देखिए ये थे आनंदवर्धन। इसके अलावा सत्रहवां क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, शांत रस का स्थायी भाव क्या है? तो ये है निर्वेद, ये आप सब लोग जानते हैं। और दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आपको लगता है कि आपने H P L T TET में लगभग लगभग अच्छा स्कोर कर लिया है तो आप हमारे साथ पी जी टी और एल टी कमीशन दोनों की Live Classes के लिए जुड़ सकते हैं। हमारा नया बैच जो है वो एक जुलाई से शुरू होने जा रहा है। तो अगर आपको लगता है कि आपका स्कोर 90 प्लस जा रहा है तो आप बेझिझक जो है कमीशन की तैयारियां अभी से कर सकते हैं। और अगर आप पीजीटी के लिए जा रहे हैं तो उसके लिए तो आपको टेट की आवश्यकता ही नहीं है। तो आप हमारे साथ पीजीटी की क्लासेस कमीशन की और एलटी कमीशन की Live Classes लगवा सकते हैं। पहली तारीख से आपको सिंपली हमें व्हाट्सएप करना है, जो भी आपको स्क्रीन में अभी नंबर दिख रहा है। तो चलिए अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। और अगला प्रश्न है यहाँ पर, नरेश मेहता को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला था? तो इसका सही आंसर है 1992 में, और ये इनको संपूर्ण साहित्य पर मिला था देखना। और ये कब से संपूर्ण साहित्य पर मिला है, चलिए ये भी आपको भविष्य में याद रखना है। वीर रस का स्थायी भाव क्या है? तो वीर रस का जो स्थायी भाव है ये उत्साह, ये वाला प्रश्न पिछले कल की क्लास में भी था, ठीक है। चलिए, चारुचंद्र की चंचल किरणें पंक्ति में कौन सा अलंकार है? यहाँ पर थोड़ा सा सस्पेंस है देखिए दोस्तों, इसमें वैसे तो ये अनुप्रास अलंकार है, लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि जो चारुचंद्र की चंचल किरणें हैं, सिंपली इतना ही पूछा तो यहाँ पर अनुप्रास ही ठीक होना चाहिए। अगर पूरा ये देते कि चारुचंद्र की चंचल किरणें खेल रही हैं जलथल में, तब यहाँ पर मानवीकरण अलंकार हो जाता है कि किरणें भी खेल रही हैं मानव की भांति। तो ये एच पी पी एस सी ने इस बार जो कॉलेज कैडर की परीक्षा में डाला था तो वहाँ पर इस बार इसका आंसर मानवीकरण हुआ था, क्योंकि वहाँ पर पूरी की पूरी पंक्ति पूछ ली गई थी। तो इसलिए यहाँ पर आपको पूरी पंक्ति नहीं पूछी है, आपको सिंपली चारुचंद्र की चंचल किरणें तक कहा गया था, तो यहाँ पर अनुप्रास अलंकार ही होगा। बात करते हैं देखिए उद्देश्य और विधेय किसके अंग हैं, तो ये वाला प्रश्न भी डिस्कस किया था हमने। तो उद्देश्य और विधेय जो है ये आते हैं आपके वाक्य के अंग। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। वह ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बार बार पूछा जाता है कि वह का उच्चारण स्थान क्या है। ये है आपका दंत और ओष्ठ्य, तो ये हो जाएगा दंतोष्ठ्य। ठीक है, पक्षी उड़ रहे में उड़ रहे हैं में क्या क्रिया है? तो देखिए यहाँ पर कोई भी आंसर नहीं मिलता आपको। अकर्मक और सकर्मक को ढूंढने का बहुत ही आसान सा तरीका है कि जैसे राधा गाना गा रही है तो राधा वहाँ पर क्या कर रही है, गाना गा रही है। ठीक है, अक्सर अगर आपको उत्तर मिल रहा है कि क्या कर रही है तो गाना गा रही है। यहाँ पर पक्षी क्या मतलब किसे किसे उड़ रहे हैं, मतलब नहीं है कुछ भी आपके पास यहाँ पर, तो पक्षी सिर्फ उड़ रहे हैं, यहाँ पर आपका सकर्मक नहीं अकर्मक हो जाएगा। ठीक है, विकल्प नंबर बी सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम, इक्कीसवां प्रश्न है। देखिए निम्नलिखित में से शुद्ध कौन है? ये लाइव क्लास में भी बहुत बार बताया था कि उज्ज्वल जो है वो दोनों ही ज इसमें आधे होते हैं। उज्ज्वल कामधेनु संज्ञा जातिवाचक संज्ञा है, देखना गाय, तो इसको आप क्या करेंगे, जातिवाचक में ही करेंगे। गुलाब जो है कि इस भाषा का शब्द है, ये है आपका फारसी का शब्द। और रसोई घर में कौन सा समास है, तो रसोई घर में आपका आ जाता है, देखिए इसमें जो विकल्प नंबर डी है तत्पुरुष समास। ठीक है, इसको ठीक करना था आपने। नेक्स्ट क्वेश्चन एक बार फिर से आपके पास है, चंद्रमुखी शब्द में कौन सा समास है? तो ये आपका कर्मधारय समान, चंद्र के समान जिसका मुख हो चंद्रमुखी, तो के समान किसकी पहचान है, ये आपका कर्मधारय समास की। अघोष ध्वनि ये लास्ट क्लास में भी रखा गया था, तो च जो है आपका अघोष ध्वनि अल्प प्राण में आ जाती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, अपनी करनी पार उतरनी का अर्थ क्या है? तो यहाँ पर इसका जो आंसर हो जाएगा जैसा करोगे वैसा पाओगे। ठीक है, कौन सा शब्द सही है? तो यहाँ पर जो पूजनीय है, प में बड़ी उ की मात्रा, ज नीय पूजनीय। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर अगला प्रश्न जो था, रामचरितमानस किस भाषा में लिखा गया है? तो रामचरितमानस जो है ये आपका अवधी भाषा में लिखा गया है। इसके लिए भी याद रखने की सिंपल सी ट्रिक बताई थी कि किस तरीके से आप जो है तुलसीदास की छह रचनाओं को ब्रज में और फिर छह रचनाओं को अवधि में देखते हैं। अगम शब्द किस भाषा का है, ये मेरे हिसाब से तो ये तत्सम होना चाहिए, पर आप इसको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इसका मुझे एग्जैक्टली ध्यान नहीं आ रहा है, पर जहाँ तक मेरी जानकारी के अनुसार ये अगम जो है तत्सम में होना चाहिए, लेकिन कई जगह आप इसको विदेशी भी देख रहे हैं तो मैं इसको सही से आपको क्लैरिफाई नहीं कर पा रहा हूँ, इसे आप जो है कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। नागरी प्रचारणी सभा ये अठारह सौ तिरानवे में, और उबटन का उर्ध्वतन उदरवतन, ठीक है, इसको आप देखिए विकल्प नंबर ए इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आ, अगला जो प्रश्न है देखिए ये यहाँ पर लिखते हैं कि देवनागरी लिपि की उत्पत्ति किससे हुई है? तो ये भी हमने पिछले कल डिस्कस किया था, ये था आपका ब्राह्मी खरोष्ठी जो थी वो थी सबसे पुरानी लिपि। ठीक है, तरंग किसका पर्यायवाची है? तरंग जो है ये उर्मी का पर्याय माना जाता है। शुद्धवर्तनी है यहाँ पर आजीविका, आजीविका सॉरी, और राग का विराग, ये इसका सही आंसर होना था अठतीसवें का। चलिए उसके बाद हम देखते हैं प्रश्न संख्या उनतालीस, नक्षत्रों का समूह क्या कहलाता है? तो ये होना चाहिए आपका वृंद। ठीक है, उसके बाद गुणसंधि का उदाहरण यहाँ पर महर्षि। ठीक है, अपर और अपार शब्द का, शब्द युगम का सही अर्थ क्या है? तो यहाँ पर हो जाना चाहिए दूसरा और असीम। फिर अगला जो प्रश्न है देखिए, किस शब्द में प्रत्यय है? तो यहाँ पर जो जो आपका खुशहाल है इसमें प्रत्यय है, ठीक है। नेक्स्ट आता है आभ्यंतर का सही अर्थ क्या होता है? आभ्यंतर का मतलब होता है भीतरी भाग, सिंपल सी बात। राकेश आया होगा वाक्य तो संदेह है कि आया होगा, ठीक है। आधी रात का समय ये होता है निशीथ। ये प्रश्न रिपीट हुआ है, पुराने पेपर अगर आपने देखे होते तो बहुत सारे प्रश्न उसी से ही इस क्वेश्चन में आए हुए हैं, ठीक है। तो अगला जो प्रश्न था देखिए ये कौन सा है, यहाँ पर लिखा है कि वाक्य में रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो रिक्त स्थान में क्या आना था कि याचक को भी अपना भोजन नहीं देना चाहिए। तो यहाँ पर कौन सा भोजन है? उच्छिष्ट भोजन, मतलब जो झूठा भोजन एक तरीके से है ना, जबकि गरिष्ठ भोजन होता है जिसमें ऑयली, ठीक है, ऐसे करके। तो चलिए आगे देखते हैं, इसके बाद क्या आता है। मगरमच्छ का स्त्रीलिंग ये होता है मादा मगरमच्छ। जब दो शब्दों में एक सार्थक और दूसरा निरर्थक हो तब वहां पर क्या लगाया जाता है, कौन सा चिन्ह लगता है? योजक चिन्ह, ठीक है। चलिए उनचासवां क्वेश्चन देखते हैं। श्रृंगार रस को रसराज की संज्ञा किसने दी थी? तो ये दी थी भोजराज ने, ठीक है। किस कवि को अभिनव जयदेव, ये बोला जाता है विद्यापति को। सिंपल सा क्वेश्चन था यहाँ पर देखना, और बहुत ही ईजी भी नहीं बोल सकते और ज़्यादा मुश्किल भी नहीं था कि इस बार का एल टी टेट अगर आपने दिया होगा, ठीक है। आचार्य केशवदास ने अपनी किस रचना में रस की विवेचना <clears throat> करी है? तो देखिए जो केशवदास थे इन्होंने कवि प्रिया में रस विवेचना की है। हालांकि यहाँ पर रसिक प्रिया भी हो सकता है क्योंकि रसिक प्रिया में भी छंद जो आपका रस का वर्णन हुआ है और कवि प्रिया में भी हुआ है, लेकिन ज़्यादातर जो कवि प्रिया है वो होना चाहिए इसका आंसर। रसिक प्रिया में पर्टिकुलर जो श्रृंगार रस है उसमें उसका ही परिपाक हुआ है, ठीक है। रासक छंद में कितनी मात्राएं हैं? तो रासक छंद में होनी चाहिए आपकी उनतीस मात्राएं, ठीक है। हिंदी साहित्य का इतिहास सर्वप्रथम किस भाषा में लिखा गया? तो ये हम सब लोग जानते हैं, हिंदी भाषा में जो हिंदी भाषा का जो इतिहास ग्रंथ है ये फ्रेंच भाषा में लिखा गया था, ठीक है। एंड कबीर काव्य में उपलब्ध जो आपका कुंडलिनी योग शब्द है किस से, किस प्रभाव से गृहीत है, ठीक है। तो इसको आप देखिएगा, इसमें क्या होना चाहिए कि इसमें आपका नाथपंथ, ठीक है, ओके। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न जो होगा वो क्या होगा, सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन कब से प्रारंभ हुआ? तो सरस्वती पत्रिका का जो प्रकाशन हुआ था ये हुआ था उन्नीस सौ से, ठीक है। और उन्नीस सौ तीन में महावीर प्रसाद द्विवेदी ने इसका संपादन भार संभाला था। ये हमने पिछली क्लास में डिस्कस किया था, देखना जो पीछे वाली वीडियो थी उसमें हमने ये प्रश्न भी डिस्कस किया था। संत कवियों के दार्शनिक सिद्धांतों का जो आधार है वो क्या है? तो यहाँ पर आना चाहिए आपका वैसे जो अद्वैत वेदांत या फिर नाथपंथ। यहाँ पर फिर से थोड़ा सा सस्पेंस है कि एग्जैक्टली यहाँ पर क्या होना चाहिए, वैसे नाथपंथ या अद्वैत, क्योंकि नाथपंथी भी अद्वैत को ही मानते हैं, ठीक है। तो मूल आधार वैसे अगर हम प्रत्यक्ष रूप से देखें तो नाथपंथ ही इसका सही आंसर होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। गोरखबानी के संपादक कौन हैं? तो गोरखबानी के जो संपादक होने चाहिए यह है पीताम्बर दत्त बड़थवाल। दुल्हनी गावहूँ मंगलाचार पंक्ति किस कवि की है? तो ये थी आपकी कबीरदास जी की पंक्ति, ठीक है, ये भी बड़ी महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं इसकी। साखी का मूल तत्सम शब्द क्या है? ये है साक्षी। इसके अलावा अष्टछाप की स्थापना, ये भी डिस्कस किया था देखना पंद्रह सौ पैंसठ में, ठीक है। अगला प्रश्न क्या आता है यहाँ पर, इनमें से सूफी काव्य का दूसरा नाम क्या है? तो सूफी काव्य को प्रेमाश्रय भी कहते हैं, प्रेमाख्यानक भी कहते हैं, प्रेम मार्गी भी कहते हैं, तो ये सारी ही चीज़ें इसके लिए कही जाती हैं। संतन को कहा सीकरी सो काम, आवत जावत पन्हैया टूटी, बिसरी गयो हरिनाम, कुंभनदास ने ये पंक्तियाँ कही थी, ठीक है। चलिए आखिरी कलाम में किसका वर्णन है? तो इसमें कयामत का वर्णन था, सृष्टि का नहीं था, निर्माण का नहीं था, यहाँ पर विनाश का यानी कि कयामत का वर्णन था। भक्ति का मार्ग ऊंच नीच सबके लिए खोलने वाले जो थे आचार्य शुक्ल ने किसको श्रेय दिया था? तो यहाँ पर आ जाएगा आपका रामानंद, ठीक है। गुरु के लिए पीर शब्द का प्रयोग यहाँ पर किसने, किस पर, किस काव्य में हुआ है? तो ये सूफी काव्य में। महात्मा बुद्ध के बाद भारत का सबसे बड़ा लोकनायक ये जॉर्ज ग्रियर्सन, ठीक है। तो हजारी प्रसाद द्विवेदी ने ये बोला था कि लोकनायक वही हो सकता है जो समन्वय का अपार धैर्य लेकर आया हो, ठीक है। कुछ इस तरीके की बातें थी। चलिए अगला प्रश्न आता है, पुष्टि मार्ग का संबंध किस दार्शनिक मत से है? तो ये वाला प्रश्न भी हमने डिस्कस किया था देखना पुष्टि मार्ग से संबंधित। वैसे तो सारे ही डिस्कस किए हैं कहीं ना कहीं, लेकिन मैं ये लेटेस्ट बता रहा हूँ कि जो हमने इससे पहले ही क्या कर लिया था, जिनको डिस्कस कर लिया था। तो अगर आपने अभी तक दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम इस तरीके का कंटेंट जो है वो बेहतर कंटेंट लाते रहते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए इस वीडियो को, और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। कहीं भी कोई भी गलती आपको दिख रही है तो आप बेझिझक जो है वो कह सकते हैं। ललित ललाम के रचयिता कौन है? तो ये थे आपके मतीराम, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम। अच्छा, इसका नहीं बताया मैंने, पुष्टि मार्ग का था शुद्ध अद्वैतवाद, ठीक है। कठिन काव्य का प्रीत किस कवि को कहा जाता है? तो ये कहा जाता है केशवदास को। और ये किसने कहा था? ये कहा था आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। साकेत रचना की मूल उद्देश्य ये था उर्मिला को महत्व देना। यहाँ पर देखिए अगला जो प्रश्न होना चाहिए वो कौन सा था? <coughs> इसमें देखिए सत्र सत्रहवां जो क्वेश्चन है, अलंकार चंद्रोदय, ये था जो आपका रसिक सुमति की रचना, रघुनाथ जो रहे देखना इनकी नहीं थी ये, ठीक है। तो यहाँ पर रसिक सुमति, यहाँ पर दूल्हा किया है शायद जिसका ये क्वेश्चन है। अच्छा, ये भी सी सी जो आपकी सीरीज़ है उसका ये क्वेश्चन पेपर है, ये मैं शुरुआत में आपको बताना भूल गया था, तो इसको आप ठीक देख लीजिएगा कि कहाँ से है, ठीक है। सुंघनी साहू घराने में किस छायावादी कवि का जन्म हुआ था? तो ये जयशंकर प्रसाद का। निराला का महिषादल में, पंत का जो है वो आपका अल्मोड़ा में, ठीक है। ऐसे आपको याद रखना है।
आगे कहता है कि कनक छरी सी कामिनी काहे को कटी छीन, पंक्ति किस कवि की है? तो ये है आपका आलम कवि की, ठीक है। तो आलम ने ये शेख रंगरेज इनको दिया था ये, है ना। कौन सी कृति जो है विरह काव्य है? तो यहाँ है आंसू, जो आपका जयशंकर प्रसाद का है। बिहारी सतसई की अमरचंद्रिका टीका के लेखक कौन रहे? ये थे आपके सुरती मिश्र। जबकि कृष्ण कवि ने तो सिंपली कृष्णलाल की टीका लिखी थी देखना, और रत्नाकर ने तो बिहारी रत्नाकर के नाम से लिखा था। हिंदी का पहला उपन्यास किसे माना जाता है? तो ये परीक्षा गुरु है, अठारह सौ बयासी, आप सब लोग जानते हैं। यहाँ पर देखिए इस प्रश्न में बहुत सारे लोग गलती कर रहे हैं, देखना नव भक्तमाल पूछा था, सिंपली भक्तमाल नहीं पूछा है। नव भक्तमाल जो है ये किसकी थी? राधाचरण गोस्वामी की। अगर सिंपली भक्तमाल होता तब नवादास होता, ठीक है, इसको याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आगे के लिए, भविष्य के लिए। जो गलती इस बार कर दी है जिन लोगों ने वो कर दी है। यहाँ पर भी इस क्वेश्चन में भी आप देखेंगे कि सी के ऊपर ही टिक किया गया है, तो नावादास की थी भक्तमाल, इनकी है नव भक्तमाल, ठीक है। और भक्त नामावली अगर होता तो फिर आपका ध्रुवदास आ जाना था। इस तरीके से ये प्रश्न जो है वो तरह तरह से पूछा जा सकता है। तितली का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो तितली थी उन्नीस सौ चौंतीस में, जबकि कंकाल आता है उन्नीस सौ उनतीस में। यहाँ पर भी गलती आई थिंक हो गई है जिनने जिन्होंने ये क्वेश्चन जो है वो किया है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम। पूर्णिया जिले के मेरीगंज को किस उपन्यास के कथानक का केंद्र बताया गया है? तो ये था आपका मैलांचल, ठीक है। ये प्रश्न भी बहुत बार पूछा जाता है। भाषा और समाज के लेखक कौन हैं? तो ये थे आपके रामविलास शर्मा। रामविलास शर्मा से मैंने कल ही आपको बताया था, पहले ही प्रश्न रामविलास शर्मा से ही मैंने रखा था, तो यहाँ पर इनसे जरूर प्रश्न आता है देखना, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है मलबे का मालिक, ये भी बताया था मोहन राकेश। ये प्रश्न तो एल टी टेट में मुझे लगता है कि एक या दूसरे एल टी टेट की परीक्षा को छोड़ के हमेशा आता ही आता है ये क्वेश्चन। लोभ और प्रीति निबंध के लेखक कौन हैं? तो ये थे आपके पास जो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल। निर्मल वर्मा को किस कहानी आंदोलन, तो ये कहानी आंदोलन वैसे अकहानी का इनको प्रवर्तक कहा जाता है, इसको याद रखिएगा। रस को व्यंजना व्यापार किसने कहा है? तो यहाँ पर हो जाना चाहिए आपका अभिनव गुप्त, ठीक है। तो 86 का आपका विकल्प नंबर क्या होना चाहिए? सी होना चाहिए। प्रसाद की एकांकी का नाम क्या था? तो ये आप सब लोग जानते हैं, एक घूंट इसकी एकांकी रही है। वीरस प्रधान रचना में कौन सा गुण प्रमुख होता है? तो ओज गुण उसमें विद्यमान रहता है, देखना, इसको आप याद रखिएगा, ठीक है। ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, एटी एट्थ क्वेश्चन, कबीरा खड़ा बाजार में, ये किसकी थी? यहाँ पर आपका रहेगा कबीरा खड़ा बाजार में सुदर्शन, सॉरी सुदर्शन चोपड़ा इन्होंने किया है, देखना, यह भीष्म साहनी की महत्वपूर्ण रचना है। सिद्धों की संख्या चौरासी, इजी क्वेश्चन था ये भी। इसके अलावा आलवार संतों की संख्या कितनी मानी गई है? तो यहाँ पर संख्या ही पूछी गई है, देखिए यह बारह। सांसन ही समीर गयो अरु, ठीक है, ये देव की पंक्ति थी, ठीक है।
और ये भी रिपीट हुई है पूरा, इससे पहले ये एलटी कमीशन में पूछा गया था ये वाला प्रश्न शायद। नाथों की संख्या कितनी मानी गई है? तो ये नौ नाथ, ठीक है। फागु की भीड़ अभीरन में गही गोविंद ले गई, तो ये है पद्माकर की पंक्ति। तो ये सारे ही क्वेश्चन अगर आपने जो मैंने बुक आपको बताई थी देखना, गोविंद पांडे एंड सरस्वती पांडे, तो उसको याद रख लीजिएगा। हिंदी भाषा एवं साहित्य का जो वस्तुनिष्ठ इतिहास है, ठीक है, उससे ये प्रश्न आए हुए हैं। मतलब मैक्सिमम आप देखेंगे उसी में ही मिल जाना था आपको सब कुछ। सूरदास की भक्ति में किस प्रकार का भाव रहा है? तो यहाँ पर उपयुक्त सभी होना चाहिए। माधुर्य भाव भी उसमें रहा, दास्य भी रहा, सख्य भी, हालांकि वात्सल्य भाव बाद में उनमें रहा ज़्यादा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें ही उनमें रह रही सूरदास की भक्ति में। कामायनी महाकाव्य में सर्गों की संख्या तो ये पंद्रह है, ये महत्वपूर्ण है देखना। आ, उसके बाद नाइन्टी सेकेंड जो क्वेश्चन है, आ, तुलसी का काव्य प्रयोजन क्या है? तुलसी ने काव्य का प्रयोजन बोला था किसको? यहाँ पर जो आपका लोकमंगल, ठीक है। कामायनी में बुद्धि का प्रतीक, ईड़ा को बुद्धि का प्रतीक माना जाता है, ठीक है। इसके अलावा भूषण बिनु न बिराजे ही कविता बनिता मित, मैंने बोला था कल भी कि ये पंक्ति आएगी, लास्ट क्लास में कहा था देखना। परमात्मा की छाया आत्मा में और आत्मा की छाया परमात्मा में, रामकुमार वर्मा ने बोला था छायावाद को लेकर के, ठीक है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन संख्या 99 है यहाँ पर, ईश्वर की सत्ता में विश्वास नहीं करते थे, तो ये सारे ही ईश्वर की सत्ता में विश्वास नहीं करते थे। केशव कही न जाए का कहिए किसकी पंक्तियां हैं? तो ये थी आपकी जो आपका तुलसीदास है उनकी पंक्ति, ठीक है। चलिए, कवि कुछ ऐसी तान सुनाओ जिससे उथल पुथल मच जाए, किसकी पंक्ति है? बालकृष्ण शर्मा नवीन, विप्लव गायन इसकी जो प्रसिद्ध कविता रही उसकी, ठीक है। बिन समझे हम फिर भुजती हैं एक बार कहो गाय, किसकी पंक्ति है? तो एक सौ पाँचवां जो क्वेश्चन है देखिए, इसका आंसर आपका विकल्प नंबर ए होना चाहिए या बी, इनमें एग्जैक्टली मैं नहीं आपको कह सकता 105 और 6, इसलिए मैं इनको छोड़ रहा हूं। अगर आपको इनका आंसर पता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, ठीक है। चलिए, थाली का बैंगन मुहावरे का अर्थ क्या है? तो यहाँ पर थाली का बैंगन मुहावरे का जो अर्थ है देखिए ये है सिद्धांतहीन व्यक्ति। ये वाला प्रश्न भी पुराने पेपर में पूछ लिया गया था। किस छंद के प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं? ये भी रिपीट हुआ है। यहाँ पर चौपाई छंद में सोलह मात्राएं रहती हैं देखना। आई ना सको तुझ पे सको न तुझ बुलाई, ये कबीर की पंक्तियां हैं, ठीक है। जिस छंद में ग्यारह पर ग्यारह और तेरह पर यति होता है वो होता है आपका रोला। यहाँ पर मात्रा नहीं पूछा था देखना, जो ये कर रहे हैं ना आप बारह और देखिए यहाँ पर लिखा है ना तेरह और ग्यारह, ग्यारह और तेरह, ये हैं आपके कि यति नहीं पूछा है, वो मात्रा पूछा है कि कितनी उसमें मात्राएं होती हैं, ठीक है। तो ये प्रश्न को समझना था यहाँ पर कि यति पूछा, यति का मतलब तो विराम, ठीक है, इसको ध्यान देना था। तो यहाँ पर क्या हो जाना चाहिए, विकल्प नंबर ए होना चाहिए था एक सौ आठवें का रोला, ठीक है। चलिए इसके बाद देखते हैं हम अगला प्रश्न। अगला कौन सा प्रश्न रहेगा देखना।
एक सौ नौवां क्वेश्चन है, भावों को जागृत करने में सहायक रस के अंग, ये रहेंगे आपके विभाव। इसके बाद प्रश्न संख्या अगली जो है ये कौन सा है, देखिए ये एक सौ बारहवां प्रश्न है। अच्छा, इसको हम थोड़ा सा ऊपर देख लेते हैं, यहाँ पर मिलान कर लेता हूँ, आप इसको ठीक बंद कर लीजिएगा खुद से कि कौन किसका क्या से आएगा। यहाँ पर देखिए जो सारिका है, सारिका पत्रिका कमलेश्वर, ठीक है, धर्मयुग की थी धर्मवीर भारती, संचेतना महीप सिंह ये वाला, और साप्ताहिक हिंदुस्तान हो जाएगी मनोहर श्याम जोशी। अब इसको ठीक कीजिएगा आप खुद से कि कहाँ पर ये मिलान हो रहा है, ठीक है, इसको आप खुद से देखिएगा। चलिए चलिए अभी देख लेते हैं सारिका, ए के साथ यहाँ पर मतलब सी है, ए के साथ सी, सी में भी और डी में भी है, तो इसका मतलब आगे वाला भी देखना पड़ेगा। आगे वाला है धर्मयुग, धर्मवीर भारती, मतलब बी के साथ डी, तो बी के साथ जो डी है देखिए ये है आपका विकल्प नंबर सी, इसका सही होना चाहिए ये वाला, ठीक है, ये आ गया ना। और दूसरा ये क्या बता रहे हैं, साप्ताहिक हिंदुस्तान ए में था मनोहर श्याम जोशी, हाँ तीन के साथ ए है, संचेतना के साथ डॉक्टर महीप सिंह है, तो चार के साथ बी, बिल्कुल ठीक है, ठीक है। चलिए यहाँ पर इस साइड क्वेश्चन देखते हैं। अब निम्न सूचियों को सुमेलित कीजिए। एक तरफ व्यंजन दिए हैं, दूसरी तरफ जो है आपके क्या दिए हैं, दूसरी तरफ जो है उनके उच्चारण स्थान दिए हुए हैं। तो यहाँ पर देखिए ग जो है ये आपका कंठ से है, बिल्कुल सही बात है, ए के साथ ग के साथ डी है, यानी कि ए के साथ डी है यहाँ पर, तो ये यहीं से निकल गया था, कहीं भी और जगह डी नहीं है, देखिए ए के साथ यहीं से निकल गया था, बाकी उनको देखने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर है निम्न सूचियों को सुमेलित कीजिए। तो फिर से एक सूची दी गई है आपके पास, जो बोलियां हैं, बुंदेली जो है ये झांसी में बोली जाती है, बिल्कुल ठीक है। अवधी लखनऊ में, ब्रज आगरा में, कन्नौजी इटावा में, बिल्कुल ठीक। तो आप देख लीजिए ए के साथ सी कहाँ पर है, बिल्कुल ए में ही है, बाकी जगह तो है ही नहीं, तो यहीं से ये क्वेश्चन भी निकल गया। अगला प्रश्न कौन सा आता है, इस साइड देख लीजिए, रचना दी गई, उस तरफ दूसरी तरफ उसकी भाषा है। जो मृगावती थी, मृगावती की भाषा है अवधी। रूपमंजरी की क्या रहेगी, रूपमंजरी की हो जाएगी आपकी ब्रज भाषा, ठीक है। और हंसावली की थी राजस्थानी, ठीक है। और कथा रूपमंजरी राजस्थानी मिश्रित ब्रज भाषा, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप क्या देखते हैं कि सही क्या हो जाना चाहिए, मतलब ए के साथ बी कहाँ पर आया, ए के साथ बी आया डी में, तो विकल्प नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। एक सौ चौदहवें का जो प्रश्न है यहाँ पर जपू जी है, देखिए आपके पास जो किसकी, ये है गुरु नानक जी की, ठीक है। बीजक कबीर, हरडेवाणी दादू दयाल, अष्टपदी जोग ग्रंथ हरिदास निरंजनी। ए के साथ सी, ए के साथ सी कहाँ है यहाँ पर, तो चलिए एक मिनट इसको देखते हैं। हाँ, ए के साथ सी, सी में भी है और बी के साथ जो है आपका ई है, सी के बाद जो है ई है, बिल्कुल ठीक है, सी इसका सही आंसर होगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न कौन सा आता है। इसके बाद जो प्रश्न है देखिए यहाँ पर, कालक्रम अनुसार लगाने के लिए पूछा गया है, देखने एक सौ सत्रहवां प्रश्न देख लिए हैं आप अगर तो, तो इसमें क्या आंसर है, सही क्रम आपको पूछा गया है। इस बार ज़्यादा प्रश्न थे सही क्रम से देखना थोड़े से, तो जिसने पढ़ा होगा वो कर पाएगा, अदरवाइज़ यहाँ पर गड़बड़ हो सकती थी। तो सबसे पहले चित्रलेखा ये था आपका उन्नीस सौ चौंतीस का, सुनीता भी उन्नीस सौ चौंतीस में ही था, दादा कॉमरेड उन्नीस सौ इकतालीस में, नदी के द्वीप उन्नीस सौ इक्यावन में। तो यही क्रम बिल्कुल सही था क्योंकि बाकियों में तो आप बिल्कुल गड़बड़ कर दी थी, ठीक है। तो इसलिए विकल्प नंबर सी सॉरी बी जो है एक सौ सत्रह का वो ठीक होना था। ओके, चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं हम, कवियों के जीवन काल का सही क्रम। पहले एक सौ पंद्रहवां देखते हैं, फिर एक सौ अठारहवां देखेंगे, ठीक है। एक सौ पंद्रह में क्या है, सबसे पहले आना था वैसे रैदास, लेकिन यहाँ पर फिर दोबारा गड़बड़ हो गई आगे, इसलिए ये गलत हो गया। तो यहाँ पर अब हम इसको ठीक मानेंगे जो डॉक्टर नगेंद्र ने माना था, तो उन्होंने कबीर को पहले माना और रैदास को बाद में माना था, तो यही क्रम यहाँ पर बताया भी है। वैसे अब जो सर्वमान्य मत है वैसे रैदास जो है तेरह सौ अट्ठासी, कबीर जो है वो तेरह सौ अंठानवे, ठीक है। नानक जो है आपका वो बाद में आ जाएगा, ठीक है, जो आपका चौदह सौ उनहत्तर में, सुंदरदास जो है पंद्रह सौ छियानवे, ठीक है। तो इस तरीके से इनका ये क्रम ठीक हो जाना चाहिए एक सौ पंद्रह का भी बी। जबकि हम कवियों के जीवन काल एक सौ अठारहवें प्रश्न को देखते हैं देखना, तो सबसे पहले प्रेमचंद आ जाएगा। प्रेमचंद ही अठारह सौ अस्सी में रहे, चंद्रदत्त शर्मा गुलेरिया अठारह सौ तिरासी में, निर्मल वर्मा तो बाद के हैं, गिरिराज दोनों, ठीक है। तो विकल्प नंबर ए ही इसमें क्या होता था, सही हो जाएगा आपका, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं एक सौ उन्नीसवां, यहाँ पर है कालक्रम के अनुसार सही उत्तर का चयन आपको एक बार फिर से करना था। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए जो आपका आठवां सर्ग, तो आठवां सर्ग तो पहले नहीं आएगा, आठवां सर्ग तो आपका उन्नीस सौ छिहत्तर का है। तो यहाँ पर देखते हैं हम जो विशाख है, देखिए ये पहले आएगा, जयशंकर प्रसाद का जो ये नाटक रहा, ठीक है। विशाख का जो समय था ये था उन्नीस सौ इक्कीस, ठीक है, विशाख हो गया उन्नीस सौ इक्कीस। अंधा युग जो हो गया ये कब था आपके पास, आ, अंधा युग हो जाना चाहिए। उसके बाद जो आपका उन्नीस सौ पचपन में, अंधा युग उन्नीस सौ पचपन में, शारदीय जो है ये है उन्नीस सौ उनसठ में, और आठवां सर्ग जो है ये है उन्नीस सौ छिहत्तर में। तो अब इसमें थोड़ा आगे पीछे हो गया, गड़बड़ हो गई इसमें, ठीक है। तो सबसे पहले विशाख आना चाहिए था, फिर इसमें आपका शारदीय आना चाहिए, नहीं शारदीय नहीं, फिर आना चाहिए था अंधा युग, ठीक है। तो इसका ये क्रम होना चाहिए। तो आप इसको अब मतलब क्लेम करना चाहें तो क्लेम हो सकता है ये वाला क्वेश्चन मेरे अनुसार, जो जहाँ तक मुझे ध्यान है कि इसका जो सही आंसर रहेगा वो आपका इस तरीके से आना चाहिए था। सबसे पहले विशाख, फिर अंधा युग उन्नीस सौ पचपन, फिर शारदीय जो है ये उन्नीस सौ उनसठ में, फिर जो है आपका आठवां सर्ग जो है उन्नीस सौ छिहत्तर में आएगा, ठीक है। ये क्रम, बाकी आप एक बार इसको खुद भी कंफर्म कर लें। अगर आपको लगता है कि इसमें क्लेम किया जा सकता है तो मैं आपको बता दूंगा कि कैसे आपने करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ सोलहवां, कवियों के जीवन को आरोही क्रम में यहाँ पर पूछा था। तो यहाँ पर आपको सिंपली पहले देखना था कि कुंभन सबसे पहले आना था, कुंभन चौदह सौ अड़सठ में, सूरदास चौदह सौ अठहत्तर में था। ठीक है, क्योंकि कुंभन सबसे बड़े थे, सिंपल सी बात है कि कुंभन दास और कहीं भी पहले नहीं है, तो इसलिए विकल्प नंबर डी बी इसका सही था। ठीक है, साहित्य को मिथ्यानुकृति किसने माना था? तो ये प्लेटो ने माना है। ठीक है, याद रखिएगा। तो ये थे हिंदी साहित्य से रिलेटेड 120 प्रश्न। लेकिन इसके बाद अब हम आगे जानेंगे कि जो आपका जीके वाला पोर्शन है उसके बारे में। ठीक है, हिमाचल प्रदेश के जो वर्तमान उद्योग मंत्री कौन हैं? हर्षवर्धन चौहान। ये आप सब लोग जानते हैं। जीके इस बार कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं पूछा गया था, देखना बहुत ही सामान्य सा था जिसे आपको ध्यान में रखना था। निम्न में से कौन सा प्रत्यक्ष कर नहीं है? तो ये है आपका माल और सेवा कर। तो 122 का जो विकल्प नंबर क्या हो जाएगा? सी सही आंसर हो जाएगा। 123वां है, भारत में प्रथम जो डाकघर कहाँ खोला गया था? तो इसका जो सिंपली आंसर हो जाएगा कलकत्ता। ऋग्वेद में कुल कितने मंडल हैं? तो ये कितने थे आपके? ये हो जाएंगे आपके 10। ठीक है, इसके अलावा आपको देखना है अगला प्रश्न 125वां जो प्रश्न आता है, देखिए विश्व ओलंपिक दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो ये अभी दो दिन पहले ही मनाया गया, देखना 23 जून। ठीक है, इसको भी याद रख लीजिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम, इसके बाद है एक सौ छब्बीसवां क्वेश्चन देखिए, उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी तक हिमाचल प्रदेश में कुल कितने जिले थे? तो ये हो गए थे 10। ठीक है, तो कितना हो जाएगा इसका? 126 का आपका विकल्प नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें हम्पी कहाँ की राजधानी थी? तो ये थी विजयनगर की राजधानी। इसको आप मैं टिक नहीं करूँगा, सिंपली आप इसको सुनते जाइए और ठीक करते जाइए। भारत में रेलवे किसने शुरू किया था? तो ये लॉर्ड डलहौजी ने किया था। इसके अलावा अगर हम देखें पंचशील समझौता किन के मध्य हुआ था? तो ये होगा आपका भारत और चीन के मध्य। हाल ही में चर्चा में रही हिमाचल प्रदेश की बलजीत कौर निम्न में से किस से संबंधित रही हैं? तो यहाँ पर देखिए एक सौ तीसवें का आंसर हो जाएगा पर्वतारोहण से संबंधित। और इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका विकल्प नंबर सी, लियोन में। और एक सौ बत्तीसवां, वर्तमान में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन हैं? ये है मल्लिकार्जुन खड़गे। ठीक है, इसके अलावा एक सौ सैंतीसवां जो प्रश्न है देखिए यहाँ पर एक सौ सैंतीसवां आ गया, आई थिंक इसमें 132 के बाद कुछ मिसिंग है, तो इसको आप देखिए। ठीक है, लाजो नामक पुस्तक किसने लिखी थी? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका शांता कुमार। और एक सौ अठतीसवें प्रश्न में है हिमाचल प्रदेश के प्राचीनतम निवासी कौन थे? ये थे कोल निवासी। अठतीस का भी ए आना चाहिए। पुष्कर झील कहाँ पर स्थित है? तो ये हो जाएगी आपकी यहाँ पर जो एक सौ उनतालीसवां है देखिए ये होगा विकल्प नंबर डी, राजस्थान में। विश्व का सबसे ऊंचा पठार कहाँ पर स्थित है? तो ये हो जाएगा आपका डी, विकल्प नंबर डी तिब्बत। ठीक है, इसके अलावा सार्क की स्थापना कब हुई थी? तो सार्क की जो स्थापना रहेगी ये 1985 में। गूगल किस कंपनी की सहायक कंपनी है? तो ये है आपका अल्फ़ाबेट इंक, जो 142 है उसका हो जाएगा विकल्प नंबर बी। यूरिया के खून से, यूरिया को खून से अलग करता है, ठीक है, तो ये है आपका गुर्दे। ईरानी कप किस खेल से संबंधित है? इसका आंसर हो जाएगा डी क्रिकेट। ठीक है, 145 है यहाँ पर। इबोला वायरस का नाम इबोला किस किसके नाम से या नाम पर रखा गया है? तो ये है आपका एक नदी के नाम पर। पर्ल हार्बर किस देश का नौसैनिक अड्डा है? तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा आपका संयुक्त राज्य अमेरिका। गर्मियों में क्रिसमस पर्व कहाँ मनाया जाता है? तो ये ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। ठीक है, प्रथम महिला अंडर टी अंडर 19 टी ट्वेंटी विश्व कप किसने जीता था? तो ये जीता था भारत ने। पहाड़ी भाषा की क्या लिपि है? तो ये है आपकी टांकरी लिपि। और इसके अलावा हमारा आज का आखिरी जो प्रश्न है यह है चावल की खेती का हड़प्पा के किस स्थान से संबंध है? तो ये रहेगा आपका लोथल से। तो ये थे 150 क्वेश्चन। इसमें कुछ एक क्वेश्चन बीच में मिसिंग थे, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। और बीच में अगर किसी भी प्रश्न में कोई भी डाउट हो या फिर कोई क्वेश्चन मैंने गलती से आपको नहीं बताया है तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। तो आई होप आप सब लोगों को ये प्रयास ज़रूर पसंद आएगा। और कहीं भी अगर आपको कोई भी गलती लगती है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताएं और बाकी लोगों तक भी अपना जो ज्ञान है उसको पहुंचाएं और सही इन्फॉर्मेशन उन तक पहुंचाएं। शुक्रिया, आपने अंत तक देखा इस वीडियो को और जय हिंद, जय भारत।